Hi wonderful people, welcome back to Fatama G1 Official. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे, लाइफ के लिए पॉजिटिव भी होंगे। आज की रेमेडी आपके हेयर के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आप अपने बालों की ग्रोथ चाहते हैं या अपने बालों को काला, लंबा, घना बनाए रखना चाहते हैं, हेयर फॉल की समस्या से बहुत ज़्यादा जूझ रहे हैं, हेयर फॉल से परेशान हो गए हैं, बहुत सी रेमेडी करके आप परेशान हो गए, आपका हेयर फॉल कंट्रोल नहीं हो रहा है, आपके सर में जो भी बाल थे वो टूट कर नीचे गिर रहे हैं, जब भी आप काम करते हैं आपका बाल टूटता है, बहुत ज़्यादा निकलता है। तो इस रेमेडी के यूज़ से आपका हेयर फॉल सबसाइड होते हुए आपकी hair growth मस्ट है। ये हेयर फॉल को कर, कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस रेमेडी के यूज से आपके बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है, बालों की जड़ें मजबूत होती हैं, न्यू बाल उगना स्टार्ट हो जाते हैं। इनकी जड़ें अगर कमज़ोर हैं तो इसको मजबूत करने में ये रेमेडी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। आपके सर में अगर बाल की संख्या कम है, इसके यूज़ से बालों का उगना स्टार्ट हो जाता है और आपके सर में बाल को घनापन बढ़ जाता है, आपके बाल थिक हो जाते हैं, लंबे घने मोटे भी होंगे। ये रेमेडी नेचुरल है। इसके यूज से आपके जहाँ पर बाल नहीं हैं, सर में कहीं कहीं आपको लगता है कि खालीपन है, जहाँ पर हमारे बाल कम हैं, वहाँ पर इसका रेगुलर यूज करने से नए बाल उगना स्टार्ट हो जाते हैं। उगने के साथ साथ इसकी जड़ें मजबूत होती हैं, जो छोटे छोटे बाल हैं वो भी लंबे होना स्टार्ट हो जाते हैं। वो बहुत दिनों से बड़े ही नहीं हो रहे हैं तो उसका बढ़ना भी मस्ट है इसके यूज से। ये नेचुरल तरीके से काम करती है। अगर आपके सर में ऐसी प्रॉब्लम है कि आपका सर खाली दिख रहा है, जहाँ पर बिल्कुल बाल ही झड़ गए हैं, बिल्कुल गंजापन दिखने लगा है, आपको लग रहा है यहाँ आप कभी बाल आने वाले नहीं हैं, इस रेमेडी के यूज से इस तरह बाल उगना स्टार्ट हो जाएंगे। धीरे धीरे उगते हुए आपके सर में, पूरे सर में बाल हो जाएंगे और आपका सर बहुत ही अच्छा ढक जाएगा बालों से। आपके बाल सिल्की भी होंगे, चमकदार शाइनिंग होंगे, आपके बाल बिल्कुल फलकते हुए नज़र आएंगे, चमकते हुए होंगे, बाल एकदम सिल्की इतने ज़्यादा होंगे आपको लगेगा हमने कोई कंडीशनर यूज किया है। बिल्कुल कंडीशनर की तरह ही ये रेमेडी काम करने वाली है। बालों की ग्रोथ के साथ बालों में जान फूंक देने वाली है। आपके बाल का घनापन कभी कम नहीं होगा, साथ ही साथ आपके बालों का पकना भी रुकेगा। आप बहुत सारी रेमेडी करके निराश हो गए हैं कि हमारे बाल तो अब बढ़ना ही नहीं है, बिल्कुल ये बढ़ने का नाम ही नहीं लेते, हमने कई चीज़ों का यूज किया है। तो इसके यूज से आपका बाल बढ़ेगा भी, आपकी निराशा दूर होगी। आप घबराइए नहीं, इस रेमेडी के यूज़ करके देखेंगे। रेमेडी के यूज के तुरंत बाद ही नहीं आपको लगेगा कि आज हमने यूज किया कल हमारे बाल घने हो जाए, ऐसा नहीं होता, ये आप भी जानते हैं। बालों को बढ़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है। जब भी आप बालों में लगाएंगे एक घंटे के लिए इस रेमेडी को ज़रूर लगाएंगे, तब अपने बालों को वॉश करेंगे। एक घंटे का टाइम मिलेगा तो आपके बालों में बहुत ही अच्छा वर्क करेगी ये रेमेडी। नेचुरल तरीके से इसको बनाएंगे अपने हाथों से और इसका यूज करेंगे, तब देखेंगे आपके बालों में कैसी शाइन है, कैसी चमक है, आपका बाल कितना सिल्की और चमकदार हो गया है। बस इसके प्रिपरेशन के लिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना होगा। आपको एक बड़ा बर्तन लेना होगा जो कि साफ़ सुथरा हो।
उस बर्तन में इस रेमेडी का यूज करना है, बनाना है। बनाने के लिए आपको लेना होगा फ़िल्टर वाटर। अगर आपके पास है तो आप फ़िल्टर वाटर का यूज करें। इस रेमेडी को बनाने के लिए फ़िल्टर वाटर का यूज करेंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव बनेगी। इसके लिए हमने भर के एक गिलास पानी लिया है और इस बर्तन में डाल दिया है। पानी को लेने के बाद क्या करना है, इसमें कुछ चीज़ों को और लेना है जो कि महंगी नहीं है, आपके घर में ईजिली मिल जाने वाली हैं। हमने लिया है कॉफ़ी पाउडर। काफ़ी जो भी ब्रांड की हो आपके पास उसी कॉफ़ी को ले लीजिए जिस कॉफ़ी का आप यूज करते हो। हो सकता है कॉफ़ी आपके भी पास है, अधिक लोगों के पास कॉफ़ी होती है क्योंकि वो कॉफ़ी पीने के शौकीन होते हैं। बस उसी कॉफ़ी का यूज करना है। एक से दो स्पून भर के हमने इसमें कॉफ़ी का यूज किया है। दो स्पून कॉफ़ी ले लेंगे तो एक बार के यूज़ के लिए ये काफ़ी होता है, इसलिए हमने दो स्पून भर के इसमें कॉफ़ी को ले लिया है। कॉफ़ी को लेने के बाद हमने और इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट को लेना है जो कि बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव इसे बनाना है। केवल कॉफ़ी के यूज़ से ये ही नहीं बनेगा, इसमें कई चीज़ों का हमने यूज़ किया है जिससे बहुत ज़्यादा ये कारगर और इफ़ेक्टिव बना है। अब हमने लिया है अलसी के बीज यानी कि flaxseed. हमारे बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की शाइनी बनाने में हेल्पफुल होती है, बिल्कुल कंडीशनर की तरह ही काम करती है। मेरे कहने से एक बार इसका यूज़ ज़रूर करके देखेंगे, आपके बालों में जान फूंक देने वाली है। अलसी के यूज़ से आपके बालों की जड़ बहुत मजबूत होती है, आपके बाल थिक घने लंबे चमकदार होते हैं। आपके बाल अगर रूखे सूखे बेजान होते हैं, अलसी के यूज़ से आपके बालों में बिल्कुल जान आ जाती है और तो और आपके बाल बिल्कुल शाइनी होते हैं। जी हाँ, बिल्कुल लगेगा आपने कोई कंडीशनर किया है। इसके यूज से इतना ज़्यादा असर आपके बालों में होने वाला है। अलसी को लेने के बाद अब हम क्या लेने वाले हैं, इसमें कुछ चीज़ों का और यूज करना है। हमने लिया है इसमें ब्लैक ब्राउन शुगर, जो कि हमारे बालों में चमक लेकर आती है, हमारे बालों को बहुत ज़्यादा ठीक घना लंबा और शाइनी बनाने में, मजबूत करने में हेल्पफुल होती है। हमने पहले लिया है ब्राउन शुगर से पहले हमने ले लिया है हिबिस्कस की लीफ। हिबिस्कस लीफ बहुत हमारे बालों को जादू की तरह बिल्कुल मैजिकल काम करती है, हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करती है, शाइनी सिल्की चमकदार बनाने में ये भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। बिलीव में इसके बारे में आप रीड करेंगे, पढ़ के देखेंगे, तब आपको लगेगा इसके अंदर क्या क्या है जो कि हमारे बालों के लिए इतना असरदार, इतना कारगर है। हिबिस्कस अगर आपके पास नहीं है तो इसका पाउडर भी मार्केट में अवेलेबल है, उसे आप ले सकते हैं। हिबिस्कस लीफ लेने के बाद हमने इसका फ्लावर भी ले लिया है दो। आपके पास भी हो तो इसका फ्लावर और लीफ दोनों का यूज करें इसमें, इससे बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव बनेगी ये रेमेडी। अब हमने लिया है, आपको अभी बताया था हमने इसमें ब्राउन शुगर का भी यूज करना है, इसलिए हमने ब्राउन शुगर लिया है। इसका भी यूज एक से दो ही स्पून करना है, ज़्यादा नहीं लेना है। ये हमारे बालों में चमक लेकर आएगी, हमारे बाल बहुत ज़्यादा चमकीले, सिल्की, शाइनी, बहुत ज़्यादा फिसलते हुए नज़र आने वाले हैं इन सब के यूज से। इसलिए हमने ब्लैक शुगर का भी, ब्राउन शुगर का भी यूज किया है।
शुगर भी हमारे बालों में चमक लेके आने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। कॉफ़ी के साथ इसका यूज़ करना एकदम मैजिक की तरह होने वाला है। इन सबको पकने के लिए हमने गैस की फ्लेम को स्लो करके रख दिया है इसके ऊपर और धीमी आंच कर दिया है। धीरे धीरे इसे पकाना है। इसे कभी भी आप तेज़ आंच करके पकाने की गलती ना करें ताकि ये रेमेडी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव बने। इसलिए अगर आप तेज़ आंच में पकाएंगे तो क्या होगा, जल्दी से इसका पानी जल जाएगा और इसमें जितने भी तत्व डाले गए हैं उसका असर नहीं होने वाला है, उसका इफेक्ट इस पानी में नहीं आ पाएगा। धीमी आंच से पकता रहेगा तो धीरे धीरे पकते हुए सारी रेमेडी, सारे तत्वों का असर इस पानी में अच्छे से आ जाएगा, तो ये ज़्यादा इफेक्टिव बन जाएगा। इसलिए धीमी आंच से पकाएं, इसे छोड़कर आप हटें ना। अगर आप हट जाते हैं, छोड़कर दूर चले जाते हैं तो रेमेडी आपकी जल सकती है। इसे पकते समय ध्यान दें, पाँच मिनट से ज़्यादा ना पकाएं। इसमें बबल्स आने के बाद थोड़ी देर ध्यान से देखते रहें, स्पून की हेल्प से एक दो बार चलाते जाएं। इसमें हमने अलसी का यूज किया है। हमने कई बार वीडियो में आपको बताया है कि अलसी का जेल बनाते समय ध्यान दें कि वो ज़्यादा थिक ना हो जाए, वरना वो छनेगा नहीं। इसलिए इसे देखते रहें, जब जेल फॉर्म में आ जाएगा तभी हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे ताकि ये छन सके, नहीं तो ये ज़्यादा चिपचिपा होता है और ये छनेगा नहीं। पाँच मिनट से थोड़ा सा कम ही रहेगा तभी हमारी रेमेडी बन जाने वाली है। इसे आप ध्यान से देखते रहेंगे, ये जेल फॉर्म में आ जाएगा और सारे तत्वों का असर इस पानी के अंदर आ जाएगा। देखिए, इन नेचुरल चीज़ों का यूज करते रहेंगे रेगुलर तो आपके बालों में ग्रोथ भी होगी, आपके बाल मजबूत भी होंगे, समय से पहले पकेंगे नहीं। कुछ लोगों के बाल आजकल टाइम से पहले ही पक जाते हैं, यहाँ तक कि बच्चों के बाल भी जल्दी पकना स्टार्ट हो जाते हैं। आजकल के चीज़ों में इतना ज़्यादा तत्व ही नहीं है। आजकल की जो भी चीज़ें हम खाते हैं उसमें मिलावट होती है, इतना ज़्यादा उसमें असर ही नहीं होता है। इसलिए पहले के ज़माने में लोगों के बाल जल्दी नहीं पकते थे, आज के ज़माने में लोगों के बाल जल्दी पकना स्टार्ट हो जाते हैं। इसलिए टाइम टू टाइम अपने बालों की, अपनी स्किन की, अपने हेल्थ की केयर करते रहेंगे तो वो ख़राब होने वाली नहीं है। अब गैस की फ्लेम हमने बंद कर दिया और इसको ठंडा होने के लिए रखा था। अब ये ठंडा हो गया है तो इसे गरम-गरम ही छान लेना है। इसमें अलसी का यूज किया है इसलिए इसको गरम-गरम छानना ही ज़रूरी है। आप बड़े तार की छन्नी से छानेंगे, बड़ा स्ट्रेनर होगा तभी से छनेगा। अगर आपका आपकी छन्नी चाय वाली है, थोड़ी बारीक तार की है तो इसे नहीं छनेगा। तो आप क्या करेंगे, कॉटन के कपड़े में इसको गिरा लेंगे, हाथ से प्रेस करते हुए इसका सारा जेल निकाल लेंगे। अगर बड़े तार की छन्नी है, इसमें इसका जो है जो जाल है वो थोड़ी सी बड़ी बड़ी है तो ये स्पून की हेल्प से घुमाते हुए इसको प्रेस करते हुए तो किसी बाउल में इसे छान लेंगे तो इसका जेल इस तरह निकल कर बाहर हो जाएगा और उसका जो गूदा है निकल कर अलग हो जाएगा। इस जेल से हमें काम है, ये इतना इफेक्टिव है। आप इसको देख कर कह सकते हैं कि जैसे पार्लर में हम जाते हैं कोई भी ट्रीटमेंट अपने बालों में कराने के लिए, जो पार्लर वाली दीदी जो भी क्रीम का यूज करती हैं इसी तरह वो क्रीम होती है। इसके यूज से अभी आप देखेंगे आपके बाल में बिल्कुल मैजिक होगा। एक बार इसका यूज आप ज़रूर करेंगे। इसके यूज से बाल इतने ज़्यादा सिल्की शाइनी चमकदार होंगे। फर्स्ट यूज में इसका असर आप देखेंगे अपने बालों पर कितना ज़्यादा सिल्की शाइनी आपका बाल होता है। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें।
बेल आइकन दिखेगा उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि अगली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस रेमेडी को बनाने के बाद अपने बालों में ठंडा होने के बाद लगाएं, एक घंटे लगा कर रखें। उसके बाद अपने बालों को नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आपके बाल बिल्कुल चमकते हुए, शाइन करते हुए, लहराते नजर आने वाले हैं। बस आज की वीडियो इतनी ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी प्यारी प्यारी वीडियो लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।